महत्मा गांधी और पूर्व प्रधान मंत्री लाल बहादुर शास्त्री की ज्वयनती पर पूरा देश उन्हें याद कर रहा है। साथ ही बापो की याद में सूत काता और खादी के कपड़ों की दुकान का दोरा भी किया। सत्य और अहिंसा का मार्ग दिखाने वाले लोकतांत्रिक मुल्यों का पालन करते हुए बड़ी से बड़ी ताकत को जुकाया जा सकता है। भारत की आजादी के आंदोलन में पोजय बापो ने पुरे देश वासियों को अहिंसा का जो मार्ग दिखाया था। वा लोकतंत्र की सबसे बड़ी ताकत है। और उसी का पेड़ाम था कि स्वदेशी सत्य और आहिंसा का पालन कैसे उन अंग्रेजों को भी देश सोडने के लिए मजबूर कर दिया। जिनके बारे में कहा जाता था कि अंग्रेजों के बारे में कि उनके राज में कभी सूरे अस्त नहीं होता। लेकिन भारत की आजादी के आंदोलन ने राश्ट पिता महत्मा गांधी के नित्रतों में लड़ी इस लड़ाई में या साबित किया। इस उसर पर रधानवंत्री मोदी जी के आवहान पर पुरे प्रदेश में बापु के प्रती नमन और सरधानजली सुरूप सभी गराम पंचायतों में सभी नगर निकायों में स्वच्छानजली का एक कारिक्रम विसेश रुप से आयुजित चला है। दूसरी तरह बापु के प्रती नमन और दूसरी तरह महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी देश के दितियप प्रधानमंत्री जय जवान जय किसान का उत्गोस करके पुरे भारत वास्यों को सुरक्सा के प्रती भी और आत्म निर्वरता के प्रती भी आउहान करने वाले सुर्गिय लाल बाहदुर सास्त्री जी की भी आज पावन जयनती है। सास्त्री जी स्वतंत्रता संग्राम सेनानी तो थे ही पुझे पापू के प्रम अन्याई भी थे आज इन दोनों महापूर्सों के प्रती सरधा ब्यक्त करने देश और समाज के लिए उनके योगदान के प्रती नमन करने का एक अउसर है मैं प्रदेश सरकार और प्रदेश वासियों की और से भारत माता के इन दो महान सपूतों को नमन करते वे बनम्र सरधान जले अरपित करता हूं